दोस्तो सागत है आपका हमारी यूटूब चैनल में आज के वीडियो में लिकर आए हैं मत्तुपूर्ण कॉस्चन आंसर दोस सभी लोग आ जाईएगा अगर आप चैनल पर पहली बारा आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर लें वो जादा से जादा वीडियो को सेयर करें अज कपने याँ पर फर्ष्ट कॉस्चन क्या पूंचा गया है देख लेते हैं जोड़ जाईएगा सभी लोग नेता नहीं नांगरेक चाहिए निवन्द की रचनाकार कौन है बताईएगा कॉस्चन नमबर इंक्याउन है और इंक्याउन में आप सभी का क्या होगा सई आंसर नेता नहीं नागरे के चाहिए ये निवंद किनका माना जाता है चार विकल्प आपके यहापर दिये गये हैं शबी लोगँ άंसर कमेंट में बताते जाएंगे तो आप सभी का यहाँपर सही आंसर आजरा रहा है कि ये दिनकर जी का निवंद माना जाता है किनका देनकर जी जो है उनी का ये निवन्द माना जाता है नेता नहीं नांगरेक चाहिए स्टी वाला विकल्प जो है भै आपका इंक्याउन में सही आंसर होगा अंगला कॉस्चन देखे नमानक देबनांगरी बर्लमाला किस वर्स में प्रिकासित हुई थी उननिस सोच्ञाट में 62 में 63 में 95 में तो कॉस्चन नमबर वाण आपसे आपर पूंचा क्या है निमानक देबनांगरी वर्लमाला किस वर्स प्रिकासित हुई तो वाण में आप सभी का यांपर सही आंसर आरहा है क्या रहा है सही आंसर वाण में आपका विकल्प नमबर एक सह आंसर है 1966 आपका सईए आंसर आनंद जी लबली जी तनू जी 1966 आपका सईए आंसर होगा ननवी जी गौस्चिन नमबर आप से आपर पूचा है काबा करवला त्रेपन वा कॉस्चन है इसकी रचिनाकार कौन है त्रेपन में आपको चैन करना है मैं अचली संड गुपत हैं इस त्रेपन वा कॉस्चन याप पर पूचा गया है और आप सभी का सईए आंसर आ रहा है कि विकल्प नमबर एक जो है यहाँ पर क्या होगा सईए आंसर कौन माने जाते हैं काब और करवला की रचिनाकार बताना है बताइएगा महत्तुपूर्ण कॉस्चन यापर पूचा क्या है चैन कीजेगा चार विकल्प आपके दिये गए हैं काबा और करबला की रचिनाकार कौन हैं तो आप सभी का यहां पर सई आंसर है मैथली सन गुप्त आपका विकल्प नमबर एक सई आंसर होगा विकल्प नमबर एक जैनोने भी चैन किया है मैथली सन गुप्त उनका सई आंसर है अंगला कौश्चन देखे जैनेंदर पर किन मह ब्यक्तियों का प्रभाव माना जाता है बैमान ब्यक्ति वताने सरत चंद और टैगुर जी देव और तुलसीदाश जी नीरु और गांधी जी श्रीदक श्रीदर पाठक और दिनकर जी क्वाश्य नमबर चंगन में आप सभी लोग शेहन करिएगा आनन्द जी तो क्या होगा सई आंसर प्रेमचंद पर किन महान कवियों का प्रभाव माना जाता है तो आप सभी का चंगन में सई आंसर आ रहा है निसरत चंद और टैगुर जी आप सभी का सई आंसर होगा विकल्प नमबर ये जो है आप सभी का यहां पर सही आंसर होगा अंगला कॉस्चन देखे पिरकास और परचाईया किस पिरकार का संग्रह है बताईगा कहानी है नाटक के काब्ब है या फिर एक कांकी है चार विकल्प आपकी है इनमें से आपको बताना है क्या होगा सही आंसर चैन कीजेगा मत पूर्ण कॉस्चन यहां पर पूँचा गया है और पिरकास और परचाईया किस पिरकार का संग्रह माना जाता है पच्पन में सभी लोग बता रहे हैं कि ये तो माना जाता ये कांकी माना जाता है बी वाला वेकल्प आप सभी का यहां पर सही आंसर होगा बी वाला वेकल्प एकांग की आपका सही आंसर है हरी बंसरा बच्चन भारत सरकार की विदेश विवाग में हिंदी विशेशग कब बनी कब बनी थे यह आपको बताने 1930 में 1950 में 1940 या 1955 में 56 question या पर पूँचा गया है 56 में आप सभी का क्या होगा सईयांसर सलोनी जी बताइएगा महत्यपूर्ण question या पर दिया क्या है हरी बंसरा है वच्चन 12 सरकार के विदेश विवाग में हिंदी विसेशक के कब बनी तो 56 में आप सभी का डी सईयांसर होगा 1955 में आपका या पर सईयांसर है विकल्प नमबर चार जिनोंने भी चेन किया है उनका या पर सईयांसर होगा 1955 में राम जी की चीटी राम जी का सीर किस पिरकार का संग्रए बताइए राम जी की चीटी और राम जी का सीर किस पिरकार का संग्रय माना जाता है यह किनकी रचिना मानी जाती है पूँची जाती है रचिना महत्युपुण रचिना नवंद है कहानी है नाटक है उपन्यास है तो संताउन में आप सभी का सया अंसर आ रहा है कि ये जो है क्या है राम जी की चेटी राम जी का सेर किस परकार का संग्रह है निवंद संग्रह वाना जाता है निवंद संग्रह है वेकल्प नमबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा निवंद संग्रह जनों ने भी चेन किया है उनका सही आंसर यहाँ पर होगा बिल प्रभाकर है यहां पर बताने चन बोले कण मुस्काई अंठाउन वा कॉस्चन याँ पर दिया गया है और अंठाउन में आप सभी का सई आंसर आ रहा है क्या रहा है सई आंसर चैन कीजेगा मत्तुपूर्ण कॉस्चन है बिकल्प नंबर एक आपका सई आंसरों का कनया लाल म प्रभाकर जो है उनी की रचना मानी जाती है छन बोले कण मुस्काई बिल्कुल चाहिए अंगला कॉस्चन याँ आप देखेगा रत के पाई किस पिरकार का उपन्यास माना जाता है जिस पिरकार का उपन्यास है यह पूंचा है सामाजिक है आंचले के अतिहासे के जाती है उन्सट में आपको चेन करना है उन्सट में आप सभी का क्या होगा सई आंसर रत के पाई किस पिरकार का उपन्यास माना जाता है और उन्सट में आप सभी का सई आंसर आ रहा है यह माना जाता है सामाजिक किस पिरकार का उपन्यास है सामाजिक उपन्यास माना जात तो आसा है विकल्प नमबर एक सभी को यहां पर सज्य अंसर होगा अंग्लिया क्वास्चन यह आपकर देखेगा टेड़े मेले राश्टी किस परकार का संग्रह है टेड़े मेले राश्टी नाटक माना जाता यह विकांकी है, निबंद है, उपन्यास है, ये चार विकल्प आपके आपर दिये गए है, question मत पूर्ण है, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है, टेड़े मेड़े रास्ती, किस परकार का संग्रह माना जाता है, साथ में आप से पूंचा गया है, तो आप सभी का सही आंसर होगा, विकल्प नंबर स्रीकांत जी, क्या है सही आंसर, ये माना जाता है, उपन्यास, क्या माना जाता है, उपन्यास जो है, उपन्यास विदा की रचिना मानी जाती है, किन की रचिना है, ने टेड़े मेड़े रास्ते वगवती चन वर्मा, आपका सही आंसर हो, ग प्रेम्चंद है, 61 में आपको चैन करना है, क्या होगा सई आंसर, चैन कीजेगा 61 कॉश्चन है, कि सब्त रस्मी एकांकी नाटक के रचिना कार कौन माने जाते हैं, और आप सभी का यहां पर सई आंसर होगा, विकल्प नमबर, एक सेट गोबिंद दास आपका यहां पर सई आ वह आप सभी का यहां पर सई आंसर होगा, दो आपर खंड काब्ब के रचिना कार कौन है, कौश्चन नमबर, 62 आप से यहां पर पूँचा है, निराला है, प्रसाथ है, मैतलिशन गुप्त है, रामकुमार बर्मा है, 62 वा कौश्चन यहां पर पूँचा क्या है, और 62 में आप सभी का सी सई आंसर है, मैतलिशन गुप्त है, आप सभी का सई आंसर होगा, मैतलिशन गुप्त है, इसके रचिना कार माने जाती है, द्वापर के, विकल्प नमबर आप सभी लोगों ने सी बताया है, जन्हों ने भी सी चेन किया है, उनका यहां पर सई आंसर है, आप से यहां पर पूंचा गया है तिरधारा जो है सुबद्रा कुमारी चौहान जी जो है सुबद्रा कुमारी चौहान उनी की रचिना मानी जाती है कौन सी तिरधारा जो की बहुत ही मत पूंच पूंच रचिना मानी जाती है गंगला कॉस्चन यहां पर क्या पूंचा गया है देखेगा question number आपसे 64 पूँचा गया बंद गली का आखरी मकान किस पिरकार का संग्राय है यह कहानी है निबंद है एक आंकी है काप्ड है यह चार विकल्प आपके दिए गया है चौह सब्सक्राइब का आखरी मकान पूँचा गया है और बंद गली का आखरी मकान कहानी विदा की रचना कहानी आप सभी का सईयांसरूगा बंद गली का आखरी मकान यह कहानी मानी जाती है अब किन की कहानी मानी जाती है कमेंट में लिखना है आपके लिए question number 65 आपर देखेगा आजीवी का सादक हिंदी के रचनाकार कौन माने जाते है पूरन चंद टंड है महिस चंद्र गुप्त है क्या लास चंद भाठिया है कृष्ण कुमार है कौन माने जाते है बताईए 65 वा question आजीवी का सादक हिंदी के रचनाकार कौन माने जाते है चैन क्यंदा है सभी के लिए और 65 में आप सभी का सहिए अंसर आ रहा है विकल्प नंबर एक आनि की पूरन चंद टंडन आप सभी का याँ पर सहिए अंसर होगा पूरन चंद टंडन जनोंने ये वाला विकल्प चशें क्या ए उनका या पर सहिए अंसर होगा बहुत बढ दिया अंगला question याप देखे क टॉश्यंवर हैं ब्रम्य पुत्र के मूर्चा वन्दी किस परकार का संग्रह है न संतनू जी च्या होगा सइयांसर ब्रम्य पुत्र , ए ये माना जाता है क्या माना जाता है निवंद उपन्यास नाटक कहानी ये चार विकल्प आपके आपर दिये गए हैं 66 वा कॉच्छन है और 66 में आप सभी का सई आंसर आ रहा है ये जो है निवंद माना जाता है निवंद आपका सई आंसर है विकल्प नंबर बी जन्वने भी चैन क्या है उनका यापर सई आंसर होगा निवंद आप सभी का सई आंसर है बी वाला विकल्प होगा सई आंसर ब्रह्म्य पत्र की मूर्चे वंदी अंगला कॉस्चन यहां पर देखेगा कॉस्चन नमबर 67 पूँचा है जीएं तो ऐसे जीएं यह रिपूर्टाज किनका माना जाता है इसके रचिनाकार कौन माने जाते हैं मन्नू बंडारी हैं कमलीस्वर हैं धन्बीर वारती हैं कनया लाल मिस्तर प्रभाकर हैं जीएं तो ऐसे जीएं समित जी क्या होगा इसका सहई आंसर 67 पॉस्चन आप से पू Teams गया है जैंतो ऐसे जीएं हैं तो ऐसे जी है, कनईया जी के जैसे, तो कनईया से कनईया लाल मिस प्रवाकर आपका सही आंसर होगा, अंगला कॉस्चन यहाँ पर देखेगा, कॉस्चन नमबर, देखे, यहाँ पर बार है, एकांकी के रचिनाकार कौन माने जाते हैं, अलसट बार कॉस्चन यहाँ पर पूंचा गया है, बार है, एकांकी दिनकर, विश्णू प्रवाकर, मौन राकेस, डाक्टर नरेंद्र सर्मा, अलसट में आपको चैन करना है, और आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, चैन कीजेगा, बार है, एक आंकी के रचिनाकार कौन माने जाते हैं, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, तो विलकुल मनिशा जी, लवली जी, विकल्फ नमबर 68 में, आपका विकल्फ नमबर जो भी है, वहिए सही आंसर होगा, विश्णू प्रवाकर, विश्णू प्रवाकर आप सभी का सई आंसर है विश्णु प्रवाकर सई आंसरों का कल्पना पत्रिका का संपादक कौन है यह वैसे आपको बताना है निराला पंत रामचन सुकल या फिर भवानी प्रसाद मिस्र है बहुत बढ़िया तो इता जी चैन कीजेगा लाइक भी करते जाएगा जन्होंने पत्रिका की संपादक कूछा गया है नोड़ी वाला विकल्प आपका सई आंसर होगा वावानी प्रसाद मिस्र है वावानी प्रसाद मिस्र आपका यहां पर विकल्प नंबर चार जो है आप सभी का यहां पर सई आंसर होगा बहुत बढ़िया विल्कुल सई वावानी प्र पार्टें यूग या फिर छाया बात यूग सत्तरवा कॉस्चिन आप से पूंचा ग्या है और सत्र में आप सभी का सàiयांसर है 19-1920 तो आप सभी का यहां पर सàiयांसर है बहुत सारी लोग भी बता रहे हैं नहीं यहां पर दुबेती योग लगा दीजेगा सàiयांसर तो बिल्कुल चाहिे लगा दिया विकल्ब नंबर दो में आप सभी का स Ricky आंसर दुबेदी योग आपका यहां पर सही आंसर होगा 1900 से 1920 तक का जो साइट है दुबेदी योग है संदर्व सर्वस्य किस पिरकार की रचना है question number 71 में आपको बताना ये निबंद है कहानी है, नाटक है, आलोचना है ये चार विकल्प आपके दियेगा है संदर्व सर्वस्य किस पिरकार की रचना मानी जाती है 71 में आपको बताना है तो 71 में आप सभी का सही आंसर होगा निबंद माना जाता है, विकल्प नमबर एक आप सभी का सही आंसर होगा निबंद जन्वन ने भी चैन किया है संदर्व सर्वस्ट तो विलकुल सई आंसर होगा विकल्प नंबर एक आपका सई आंसर होगा अंगला कॉस्चन यहाँ पर देखेगा कॉस्चन नंबर आप से पूंचा गया है बत्तरवा कॉस्चन है निरामचरित मानस माकाबी की रचना का स्रीगड़ेस कब हुआ देखे क् पूछा है स्री गड़ेस कब हुआ 1500 में 1534 में 1590 यह 1600 में सबी के कमेंट यहां पर देखते जा रहे हैं बहुत बढ़ी हैं लाइक अबस्ते करें जाएगा सभी लोग बहुत सारे लोग लाइक नहीं कर रहे हैं अभी तक तो सभी लोग जल्दी से like कि लें और आपका साई आंसर है। 46 में पंद्रहज्सो चोच्टर की रामचरित मानस महाकवि की रचिना का स्रीगणिस कब हुआ तो 500च चोच्टर आपका यहां पर साईंसर होगा। विकल्प नमबर B आप सभी का सई आंसर है, अंगला कॉस्चन या आप देखेगा, भगन मंदर बन रहा है, कवीता के रचिनाकार कौन है, सिरितर पाठक है, दिनकर है, निराला है, मादेई वर्मा है, कॉस्चन नमबर तेत्तर आप से पूंचा गया है, भगन मंदर बन रहा ह है, कि रचिनाकार कौन माने जाते हैं, और आप सभी का यहां पर तेत्तर में सई आंसर होगा, विकल्प नमबर क्या होगा सई आंसर, B आपका यहां पर सई आंसर है, दिनकर आपका सई आंसर होगा, क्या है सई आंसर, दिनकर आपका B वाला विकल्प सई आंसर है, भगन हुई बन रहा है दिन में डिन से दिनकर आपका सय यांतर होगा इंगला कॉश्वन्य आ पर देखेगा निपक जी कॉश्वन नमभर आपसे आपने सेवंटी फूर पूंचब गया है नंददास किस संपरदाई या फिर जैन संप्रदाय और कभी गड़िया नंददास जड़िया जड़िया उपादी से इनको भूसित किया गया था जड़िया कभी के उपादी से नंददास को और इनके प्रिसिद्व पंति है और कभी गड़िया नंददास जड़िया तो इनको जड़िया कभी का जाता है किस पता है आपका सईयांसरों का विखल्प नंबर एक आपका यहां पर सईयांसर है अंगल्या कौश्चन देखिए कभी कर्टब नबंद के रचिनाकार कौन माने जाते हैं पचत्तरवा कौश्चन है जैनेंद्र है रेनुजी है महादेई वर्मा है या फिर महावीर प्रसाद द दुवेदी हैं और आप सभी का यहां पर सईयांसर है क्या है सईयांसर कभी कर्टब नबंद के रचिनाकार माने जाते हैं महावीर प्रसाद दुवेदी महावीर प्रसाद दुवेदी आपका सईयांसर है कभी का कर्टब जो है सही से अच्छे से नवाया है कि नोंने महाव पेरर प्रसाद दुवेदी आपका सई आंसर है अंगला कॉस्चिन यापंपर पूंचा गया है अलो चुनात्म के कभव की रचनाकार कौन है कि बेनु बन कॉस्चिन Question number 76, आपसे यहां पर पूँचा गया है, और अंसजी, 76 में आप सभी का सही आंसर आरहा है, बेणूबन, आलोचिनात्मक का पर रचिना जो है किनकी मानी जाती है, तो आप सभी का यहां पर सही आंसर है, 76 में, विकल नमबर B आपका सही आंसर है, दिनकर की रचिना मानी जाती बेनु बन बन में आपको कब जाना है दिन में जाना है दिन में तो दिन से दिनकर बन से बेनु बन ये आलोचनात्म के रचिना मानी जाती है दिनकर जी की अंगला कॉस्चन देखे जेश्ट का मध्यान कभीता किस कभ संग्रह से ली गई है पलास बन से प्रिये प्रवास से सा सततर में आपके लिए चैन करना है और सततर में आप सभी का सही आंसर होगा क्या होगा सही आंसर जेश्ट का मध्यान कवीता किस काप संग्रह से ली गई है तो आप सभी का सही आंसर आ रहा है सततर में विकल्प नमबर एक आपका सही आंसर है पलास बन से पलास बन आपका यहा पर चेंद्रिका यह तो पूँची जाती इसकी भासा क्या है सबसे पहले तो यह पूँचा जाता है राम चंद्रिका के निकी रचिना है केसब दास्की रचिना है इसकी भासा की बात करें अब दी ब्रेज सदुकड़ी घड़ी बोली तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर 78 में इसकी भासा मानी जाती है ब्रद भासा क्या मानी जाती है ब्रद भासा आपका वी वाला जो विकल्प है आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नमबर दो आप सभी का सही answer होगा यंगला question याँ पर पूच्छा गया है question number 89 है विसाती कहानी की रचना कार कौन है 89 में आपको chain करना है क्या होगा सही answer, प्रसाद हैं, पंत हैं, दिनकर हैं, कंचन दास हैं तो 89 का सही answer आरहा है जो विसाती कहानी है ये मानी जाते है किनकी? तो विकल्प नमबर एक आपका सही आंसर है, यानि कि पिरसाद आपका सही आंसर होगा, पिरसाद जी जो है उनी की एकाहनी मानी जाते है बिसाती, विकल्प नमबर एक आपका सही आंसर है, मांगी रोटी मिला पत्थर ये निबंद माना जाता है, किन संदीब जी मांगी रोटी मिला पत्थर ये निबंद के रचनाकार कौन माने जाते हैं अगर पूंचा जाता मांगी रोटी मिला पत्थर एक इस विदा की रचना निबंद माना जाता है और किनका निबंद माना जाता है तो मांगी रोटी मिला पत्थर तो पत्थर का क्या होत प्रताप होता प्रताप से ने प्रताप नारण मिस्र आपका सई आंसर है भी वाला विकल्प आपका सई आंसर है पत्र प्रबंद काप्व की रचिनाकार कौन हैं प्रताप नारण मिस्र प्रताप नारण मिस्र आपको बताने नहीं नहीं रचिनाय मिलेंगी आपके लिए पढ़ने के लिए निक्यासी में आपका विकल्प नंबर एक होगा सई आंसर मेतली सन गुपत पत्र प्रबंद काप्व के रचिनाकार कौन माने जाते हैं यहां पर देखेगा नूरी कहानी के रचनाकार कौन है नूरी कहानी के रचनाकार बताना है तो question नंबर आपका यहां पर ब्यासी पूंचा गया है और ब्यासी में आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि नूरी रचना तो मानी जाती है किनकी यह कहानी मानी जाती है पिरसाद जी की नूरी को पिरसाद दो तो पिरसाद से पिरसाद आपका जैसेंकर पिरसाद और नूरी कहानी जो है गाहनी विदा की रचिना मानी जातिय जैसंकर प्रसाद की विकल्प नंबर एक आपका यहांपर सईया अंसर होगा कॉस्चन नंबर आपसे यहांपर पूंचा गया है तेरा सीवा कॉस्चन है प्रत्वी राच की आँखें एक आँखें के रचिना कार कौन है बताईएगा वालकृष्ण सर्मा नभीन है मोहन राकेस हैं उदैसंकर बट्टे हैं मोहन या फिर रामकुमार बर्मा है तो कॉस्चन यहांपर दिया गया है प्रत्वी राच की आँखें रामकुमार बर्मा की रचिना मानी जाती है कॉस्चन नंबर आपसे यहांपर पूंचा गया है आच्या रहे मावीर प्रसाद दुवेदी जी का निमन मैंसे कौन सा निबंद है कभी और कभीता या मिलो की किया आत्रा स्यामा स्वपने या फिर इन रास्तियों कॉस्चन नंबर 84 में आपके लिए चैन करना है तई आंसर क्या होगा चैन कीजेगा मत्वण कॉस्चन यहांपर पूंचा है मावीर प्रसाद दुवेदी जी का कौन सा निबंद है है पूंचा क्या है तो 84 में आपका विकल नंबर ये एक सही आंसर है कभी और कभीता कभी और कभीता निबंद के रचिनाकार महाँबीर प्रसाद दुवेदी जी माने जाते हैं विकल्प नंबर एक आपका यहांपर सही आंसर होगा बहुत बढ़ियां बिलकुल सही आज पहली बार कभीता जो है सर्विश्यों जया गर्म हबाएं पाचासी में आपको चेन करना है क्या होगा सही आंसर चेन कीजेगा मत्तपूर्ण कौश्चन है आज पहली बार कभी था थर्वेसो द्याल सक्सेना कि किस काब संग्रह में संक्लित है तो स्री वाला विकल्फ आपका सही आंसर होगा काट की घंटियां आपका यहां पर सही आंसर है काट की घंटियां दीपक जी सुईता जी सलोनी जी विल्कुल सही विकल्फ नमबर आपका जो सी है वैं सही आंसर होगा ठुमरी बताना है जो ठुमरी कहानी संग्रह है इसकी रचना कार कौन मानी जाती है, 86 वा question है, मैं दिनकर है, सिव पूजन सहाई है, रेणू जी है, बेनिपुरी जी है, तो 86 में आप सभी का सही आंसर आ रहा है, ठुमरी बताना है ठुमरी, ठुमरी ये जो रचना है, कहानी संग्रह है, इसके रचना कार कौन मानी जाती है, तो 86 में आप सबी का सई आंसर है फणिस्टो नाच रेणू रेणू जी मानी जाते हैं विकल्प आपका ने जो सी है वह आप सबी का यहाँ पर सई आंसरों का बिल्कुल चाहिए विकल्प नमबर आपका यहाँ पर तीन सई आंसर है आंगे वड़ते हैं छायाबाद ग्रंथ किस परकार की रचिना मानी जाती है बताईएगा यह काब ग्रंथ है या धार्मिक ग्रंथ है आलूचिनात्मक ग्रंथ है या नाटक ग्रंथ है 87 में आपके लिए चेन करना है और आप सभी का सई आंसर क्या होगा लाइक वस्ते कर लीजिएगा लाइक जनों ने अभी तक नहीं किया है लाइक और सेयर करने है वीडियो को और चायवाद का ग्रंथ किस परकार की रचिना है तो सी सई आंसर है आलोचिनात्मक ग्रंथ माना जाता है एक आलोचिनात्मक ग्रंथ आप सभी का विकल्प नंबर एक आप सभी का सई आंसर है बिलकुल सभी अंगला कॉस्चन देखेगा प्रमुजी अमलता जी दोला मारुरा दुहा की वासा वताना है पाली है, प्राकृत है, ब्रिजवासा है, अपब्रंस है, 88 में चेन कीजेगा, 88 में आप सभी का क्या होगा सईयांसर, दोला मारूरा दूहा की भासा पूछा गया है और 88 में आप सभी का सईयांसर आ रहा है, इसकी भासा मानी जाती है, अपब्रंस है, क्या मानी जाती है, गुलू जी, अपब्रंस आप सभी का सईयांसर दी वाला विकल्प जो है, आप सभी का सईयांसर दोला मारूरा दूहा की भासा अपब्रंस है बया का गोंसला उपन्यास के रचिनाकार कौन है? Q89 आपसे आपर पूंचा गया है LAK diferentes, Kamlee Sc doorway, निर्मल बर्मा है, राजन द्यादब है बया का गोंसला उपन्यास के रचिनाकार कौन मानी जाते है? नबासी में आपको checkerना है और नवासी में आप सभी का सईया आंसर आ रहा है शरीकांते जी बहुत बढ़िया भया का गौशला उपण्यास की रचिनाकार कौन माने जाते है तो विकल्प नमबर एक सईया आंसर है लक्षमी नाल भया के गौशली में लक्षमी नवास करती है लक्ष्मी से लक्ष्मी नाण लाल आपका सईयांसर होगा विकल्प नमबर एक आपका सईयांसर है विद्यापती की पदावली का संपादन किया है निराला जी ने वेनी पुरी जी ने दिनकर जी ने अग्गे जी ने नब्वे में आप चैन कीजे का केनो ने किया है विद्या नमबर आपका विद्यापती की पदावली जो है इसका संपादन किया है किनों ने क्या होगा सई आंसर विद्यापती की पदावली का संपादन किसने किया तो रामब्रक्ष बैनिपुरी आपका सही आंसर होगा 90 में विकल्प नमबर नभी जिनों ने भी चैन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है रामब्रक्ष बैनिपुरी विकल्प नमबर दो होगा सही आंसर अंसजी अंगला कॉस्चन देखेगा बापू की कुटिया में के औरमबीर वार्ती है नजारी पर साथ दोभेती हैं स्री राम सर्मा है या बैनी पूरी है बापू की कुटिया में के रचनाकार कौन माने जाते हैं तो आप सभी का यहां पर सई आंसर आ रहा है कॉस्टिन नमबर नाइंटीवन में विकल्प नमबर आपका यहांपर क्या होगा सही आंसर 91 का सही आंसर चेन करना विवेक जी बापू की कुटिया में की रचनाकार मानी जाती हैं कौन तो आपका हाँपर 91 में सही आंसर होगा डी वाला विकल्प है आपका हाँ पर सही आंसर बापू की कुटिया में की रचिनाकार कौन है तो आपका रामब्रक्ष बेनीपुरी होगा सही आंसर रामब्रक्ष बेनीपुरी होगा डी वाला विकल्प सही आंसर विल्कुल सही विकल्प नमबर चार आपका सही आंसर है पान्नवे में आपको बताना है मिट्टी की ओर या फिर अर्द नारीश्वर, रेती के पूल या फिर साहित मुखी, बान्नवे में आपके लिए चैन करना है दिनकरजी का हिम्मत और जिन्दगी निवंद किस निवंद संग्रह से लिया गया है, तो बान्नवे में आपका सही आंसर आ रहा है सी आनि की रेती के फूल आप सभी का यहां पर सही आंसर होगा रेती के फूल सी वाला जो विकल्प है आप सभी का यहां पर सही आंसर है हालाबाद के प्रवर्तक कौन हालाबाद के प्रसाद हैं अग्ये हैं हरीवंसराय वच्चन है धर्म बीर वारति हैं तेर खालाबाद की प्रवर्ता खरीब अंसरा वच्चन मानी जाते हैं लबली जी विकल्प नंबर निसी जनोने भी चैन क्या है उनका यहां पर सही आंसर होगा बहुत बढ़ियां अंगला कॉस्चन यहां पर देखेगा आप क्या हैं निवंद के निवंदकार कौन है कॉस्चन न 94 में विश्णू प्रवाकर हैं अस्क है निराला जी है या फिर मोहन राकेश हैं आप क्या है निवंद है किनका निवंद माना जाता है यह आपको चैन करना है 94 वा कॉस्चन न दिया गया है और 94 में आप सभी का सई आंसर आ रहा है विकल्प नंबर एक यानिकी विश्णू प्रवाकर निविश्णू प्रवाकर आपका विकल्प नंबर एक आपका सई आंसर है बहुत बढ़िया अंगला कॉस्चन यह आप देखेगा गोबिंद्र सास्तुरी जी अंगला कॉस्चन यह आप दिया है गांधी पंच सती किस परकार का संग्रह बताईए गोश्चन नंबर 95 में लाइक कल लिजेगा सभी लोग गोश्चारी लोगों ने लाइक नहीं किया अभी तक लाइक कलने सभी लोग एक बार गांधी पंच सती किस पिरकार का संग्रह माना जाता है मा काप बे, खंड काप बे, मुक्ता काप बे, गीती काप बे तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि वह माना जाता है ज्या माना जाता है, खंड काप बे माना जाता है तो विकल्प नमबर B वाला रिया जी विल्कुल सही आंसर होगा गांधी पंच सती एक खंड कापवे विकल्प नमबर दो आप सभी का सही आंसर होगा अंगला कॉस्चन यहाँ पर देखेगा नए पत्ते कापवे की रचना किस वर्स हुई थी 1930 में, 1940 में, 1940 में, 1960 में पूंच गया है और आप सभी का सही आंसर क्या होगा तो कॉस्चन नमबर 96 में आपका 46 सही आंसर होगा 1940 आपका हाँ पर सही आंसर है विकल्प नमबर B आप सभी का सही आंसर होगा चतुरी चमार के रचना कार कौन माने जाते हैं बताइए चतुरी चमार के रचना कार बताना है सवी लोग चैन कीजेगा और क्या होगा सही आंसर और आप सभी का याँ पर सही आंसर होगा A. 97 में विकल्प नमबर 1 सही आंसर निराला जी की रचिना मानी जाती है निराला आपका सही आंसर है बया का घोंसला की रचिनाकार कौन है बताए क्या होगा सही आंसर हो और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है तो आपका 98 है 98 में सी सही आंसर है आंचलिक ये बया का कौनसला किस पिरकार का उपन्या से ये पूँचा है आंचलिक आपका सही आंसर है राजवासा आयोगे के प्रिथम अध्यक्ष कौनते ये बताना है बताई तो आप सभी का यहां पर सही आंसर है कि राजवासा आयोग के प्रिथम अध्यक्ष थी 99 में चेन करना है विकल्प नंबर आपका सही आंसर होगा निबाल गंगा धर खेर आपका सही आंसर होगा बीजी खेर आप सभी का सही आंसर है सी वाला वेकल पर जेनों ने भी चेन किया है सई आंसर है हिंदी साहित सम्मिलन की प्रता मध्यक्ष कौन थी तो हिंदी साहित सम्मिलन की बताना है प्रता मध्यक्ष कौन थी तो आप सभी का यहां पर सई आंसर है तो सो में आप सभी का बिल्कुल चाहिए विकल्प नमबर डी वाला जो विकल्प है मदन मोहन मालिविये जी वह आप सभी का सही आंसर होगा मदन मोहन मालिविये आपका सही आंसर होगा बिल्कुल चाहिए मदन महन मालवी जी पिर्था मध्यक्षिते हिंदी साइट से सम्मिलन के तो इस पिरकार के जो है मत्तुपूर्ण कॉश्चन आंसर थे आज की क्लास में सबी लोग वीडियो को लाइक कर लें चैनल को सस्क्राइब कर लें और जादा से जादा वीडियो को स इसी तरह से रोज आपके लिए जुड़ना है और आपकी अंगली जो क्लास है आपकी कब है दस वजे रात्री में हिंदी साइटी की लाइक क्लास होती है उससे सभी लोग जुड़ियेगा सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आज के वीडियो में बस इतना ही इसी तरह है कि question answer आपके लिए लाए जाते हैं मत्तपूर राहे जाते हैं जिससे आपकी बहूत ही वड़या प्रैक्टेस होती है सभी बहुत बहुत धन्यवाद बिल्कुल चईब़ध बढ़िया निसी तरह से जड़े रहे गा इन क्लासों से सभी क्लासों को अटेंड किजेगा और